क्योंकि इतना इंटरनेशनली ट्रैवल करते हो, एक बहुत बड़ी चीज जो बोली जाती है कि देश की छवि बहुत बदल गई है, बहुत ज्यादा सम्मान आने लगा है। भाई मैं तो इतना ट्रैवल नहीं करता हूं, आप बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हो, तो ऐसा हुआ है क्या पिछले पांच सालों में लोग आते हैं आपके ऊपर और बोलते हैं अरे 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 आप तो India से हैं, आपका पासपोर्ट देख के ही एकदम मंत्रमुग्ध हो जाते हैं? एज एन इंटरनेशनल ट्रैवलर क्या आपको लगा है कोई डिफरेंस?
<laughs> कुछ भी नहीं हुआ ऐसा। मीडिया खबरें चलाता है यहाँ पर, कुछ भी झूठी चल झूठी खबरें चला देता है और लोगों को लगता है कि देश में डंका, देश का डंका बज रहा है दुनिया में। अभी रशिया यूक्रेन वाली चीज़ देख लो, क्या मतलब क्या बकवास चलाई उन्होंने कि मोदी जी ने वॉर रुकवा दी पापा। तो ऐसी चीज़ें जब वो बोलेंगे ऑफ कोर्स लोगों को लगेगा कि भाई वॉर रुकवा दी, रशिया यूक्रेन की वॉर रुकवा दी है मोदी जी ने, तो मतलब पक्का पावरफुल लीडर होंगे। ऐसे झूठ जब टीवी पर चलाए जाएंगे, बार बार दोहराए जाएंगे, फिल्में भी बनाई जाएंगी इन चीज़ों के ऊपर, ऑफ कोर्स लोगों को लगेगा कि दुनिया भर में चर्चा होती है, लेकिन जब सच्चाई इसकी कंप्लीटली ऑपोजिट है, बाकी कंट्रीज India को क्रिटिसाइज कर रही हैं इसकी वजह से, आज के दिन सरकार की वजह से, मोदी सरकार की वजह से हमारे देश की रेपुटेशन नीचे गई है आज के दिन दुनिया में। सारे इंडेक्सेस में तो गई ही गई है, वो तो हमारा ही नुकसान है, लेकिन जस्ट एज रेपुटेशन वाइज भी हमारे देश की रेपुटेशन नीचे गई है।
ओके, सो
और यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि एक जब आपका कोई, जब आपका आपका लड़का है, आपका बेटा है ना, अगर वो ड्रग्स करता है, मान लो वो उसको गंदी आदतें लग जाती हैं, शराब पीने लग जाता है या अल्कोहल एडिक्ट बन जाता है, तो आप क्या करोगे? आप उसे डांट के समझाओगे ना कि ये गलत कर रहा है, या फिर आप कहोगे कि नहीं मैं चुप रहता हूँ, मेरे बेटे के बारे में कुछ मत बोलना, मैं कोई एक्शन नहीं लूँगा, बस उसकी तारीफ करते रहूँगा। आपको दिख रहा है कि वो पर्सनल लाइफ में नीचे जाता जा रहा है, लेकिन आप कुछ नहीं बोलते, आप कहते हो कि भाई सब चंगा है, और कोई उसे क्रिटिसाइज करने को बोलता है मेरे बेटे को कुछ मत कहना। ये पागलपंती है ना। यही चीज़ लोग देश के साथ कर रहे हैं जो कर रहे हैं। जब देश नीचे जा रहा है तो उसे यहाँ सरकार को डांट कर, क्रिटिसाइज करके देश को इम्प्रूव करना है, लेकिन वो नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं देश नीचे जा रहा है, जाते रहने दो, हमें तो तारीफ ही सुननी है बस।
क्योंकि उनका मानना है कि हमने किसी को वोट दिया तो हम उनके खिलाफ नहीं बोल सकते।
आपने अपने बेटे को जन्म दिया है, <laughs> आप अपने बेटे को डांटते हो कि नहीं डांटते?
ओके।
<laughs> या ये बोलोगे कि मैं अपने बेटे के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि मैंने उसे जन्म दिया है, भाई मेरा बेटा है वो, जो वो करेगा मैं अंधाधुंध उसे सपोर्ट करूंगा। वो ड्रग्स लेता है, ड्रग्स लेने दो। कोई भी अगर ऐसा कहेगा तो कोई दूसरा इंसान उसे पागल कहेगा। तो देश के लिए यही स्टैंडर्ड्स क्यों नहीं होते?